जय हिंद। इस वीडियो में लोग Kaiser corporation limited कंपनी पर बात करेंगे। देखिए, Kaiser corporation का share प्राइस काफ़ी तेजी से ऊपर की तरफ बढ़ रहा है। लगभग तीन माह से इस कंपनी का share price up trend graph में है। अपर सर्किट है कि ब्रेक होने का नाम नहीं ले रहा है और share प्राइस एकदम अपने उच्चतम लेवल तक पहुंच गया है बढ़ बढ़कर। ऐसे में क्या अब हमें सावधान हो जाना चाहिए, यानी कि प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, या बाजार में अच्छी रिकवरी को देखते हुए अभी इसमें और बना रहना चाहिए? क्या इसमें हमें अभी और प्रॉफिट हो सकता है? और साथ में नए लोगों के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है, क्या उन्हें इस लेवल पर इसमें बाई करना चाहिए या कंपनी के फ्यूचर ग्रोथ को देखते हुए उनको इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना सही रहेगा नहीं? इन्हीं सब मुद्दों पर इस वीडियो में एकदम तफसील से बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले मार्केट कैप से। देखिए, मार्केट कैप है एक सौ बत्तीस करोड़ रुपए, यानी कि एक पेनी स्टॉक कंपनी है, यह तो आपको पता है। और share प्राइस देखिए छब्बीस रुपये पचास पैसा है। आज के दिन का share प्राइस है, आप ग्राफ में देखेंगे अभी एकदम ग्रीन सिग्नल में है, क्योंकि इसमें अपर सर्किट लगा हुआ है और हाई लगा चुका है छब्बीस रुपये पचास पैसा का। ध्यान दीजिए, जो इस कंपनी का share प्राइस है वही इसका हाई है। मतलब ये हुआ कि अभी जो share प्राइस है ऑल टाइम हाई पर है, एकदम इसका कोई ऊपर रेजिस्टेंस लेवल नहीं, कितना भी बढ़ के ऊपर जा सकता है, लेकिन अब ऊपर जाने की संभावना बहुत कम है। उसके बारे में बताऊंगा, फिलहाल यहाँ समझते चलिए। आठ नवंबर से आठ नवंबर 2021 से पिछले साल से इस कंपनी के share प्राइस बढ़ना शुरू हुआ है और उस समय इसका share प्राइस था साठ पैसा। आठ नवंबर के दिन इसका share प्राइस साठ पैसा था। कह सकते हैं कि साठ पैसा से कंपनी का share प्राइस बढ़ना शुरू हुआ है और अभी बढ़कर कहाँ तक आया है, छब्बीस रुपया पचास पैसा तक आया है। बीच में कहीं रुका नहीं है, डायरेक्ट बढ़ते ही रहा है। जो लोग भी साठ पैसा साठ पैसा छोड़े एक रुपये पर भी किन्होंने किसी व्यक्ति ने अगर इसमें इन्वेस्टमेंट किया होगा तो उसका पैसा करीब करीब पच्चीस छब्बीस गुना अभी तक हो गया होगा। दो रुपये पर भी जिन लोगों ने बाई किया होगा आराम से बारह तेरह गुना का फायदा हो गया होगा। और पाँच रुपये के आसपास भी जिसमें जिसने इसमें इन्वेस्टमेंट किया होगा उनका पैसा पाँच गुना तो आराम से हो गया होगा। अब समझिए, इसका बुक वैल्यू एक डेढ़ रुपया, एक रुपये पचास पैसा, यानी कि इसका जो बुक वैल्यू है उससे लगभग सत्रह अठारह गुना अभी इसका share प्राइस है। तो क्या इस लेवल पर अभी हमें इन्वेस्टमेंट करना ठीक रहेगा? जो नए लोग हैं उनके लिए जब बुक वैल्यू से share प्राइस सत्रह अठारह गुना अधिक प्राइस पर मिल रहा है वहाँ पर बाई नहीं करना चाहिए। इसके अलावा और समझेंगे तो इसका आर एस एकदम सौ हो गया है, एकदम उच्चतम स्तर पर पहुँच गया है। लगभग हंड्रेड कहने का मतलब है कि अब आखिरी सीमा, इसके ऊपर share प्राइस नहीं जा सकता। अब आर एस आई नीचे आएगा, आर एस आई जब नीचे आता है तो आपको पता है share प्राइस भी नीचे आता है। तो कम से कम इस लेवल पर तो नया व्यक्ति को इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। आपको पता है आर एस आई तीस से सत्तर के बीच में होता है, उस समय उसको ट्रेड करने के लिए सही माना जाता है। तीस के आसपास होता है आर एस आई तो उसमें इन्वेस्टमेंट कर लिया जाता है, और जब सत्तर के ऊपर चला जाता है तो उसमें तुरंत बेच कर निकल जाना चाहिए। तो आर एस आई एकदम सत्तर से बहुत ऊपर चला गया है, कभी भी नीचे की तरफ लुढ़क सकता है। ऐसे में आपको सावधान रहने की जरूरत है। आप देखेंगे इसका जो एक सप्ताह का रिटर्न है छब्बीस पॉइंट पाँच सात प्रतिशत है। एक सप्ताह में छब्बीस पॉइंट पाँच सात परसेंट का रिटर्न बहुत अच्छा है। एक माह का रिटर्न सिर्फ डेढ़ सौ प्रतिशत है। समझिए कि बाजार में इतना भयानक अभी गिरावट हुआ था, फिर भी इसका रिटर्न मतलब बनते गया। एक माह में डेढ़ सौ परसेंट रिटर्न करने का मतलब हुआ कि एक माह पहले भी अगर कोई इसमें एक लाख रुपए लगाया होता तो अभी तक वो उस कितना बन चुका था, दो लाख पचास हज़ार रुपये बन चुके होते हैं। साल भर का रिटर्न देखेंगे आठ सौ पाँच प्रतिशत है, मतलब साल भर पहले भी कोई व्यक्ति इसमें एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया होता तो अब तक नौ लाख पाँच हज़ार रुपये बन चुके होते हैं। तो ये सब सुनने की बातें बहुत अच्छा लगता है सुनने समझने देखने में, लेकिन अब रियल में सावधान हो जाने की जरूरत है, क्योंकि आर एस एकदम अपने टॉप लेवल पर है, कभी भी नीचे की तरफ लुढ़क सकता है। हो सकता है कल से या कम से कम सोमवार से तो पक्का इसमें लोअर सर्किट देखने को मिल सकता है। अब समझिए, यहाँ तक तो सब ठीक है, लेकिन क्या फंडामेंटली भी कंपनी स्ट्रॉन्ग है? अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति फंस जाते हैं, अगर कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं रहती है तब उन्हें बहुत दिक्कत हो जाएगा, इसलिए इसके बारे में भी समझना जरूरी है। तो देखिए क्वार्टर थ्री का रिजल्ट जो आया था अभी फरवरी में, जनवरी में, तो देखेंगे इसका जो रेवेन्यू है दस करोड़ पैंतालीस लाख से कम होकर सिर्फ छः करोड़ निन्यानवे लाख रह गया, लगभग सात लाख, मतलब रेवेन्यू में ज़बरदस्त गिरावट हुआ है। और प्रॉफिट भी देखेंगे तो इकसठ लाख था क्वार्टर टू में, प्रॉफिट भी कम हुआ, एक इकसठ लाख से कम होकर अड़तीस लाख का लॉस हो गया। प्रॉफिट की तो बातें छोड़िए, प्रॉफिट जो इकसठ लाख था वो तो पूरा खत्म हो गया, उसके अलावा लॉस हो गया है कंपनी को अड़तीस लाख का। तो जब रेवेन्यू में गिरावट आया है, कंपनी को ऑर्डर नहीं मिले, कंपनी का सेल्स नहीं हुआ, तो प्रॉफिट कहाँ से होगा? और कंपनी को चलाना है तो कंपनी के पास तो पैसा चाहिए चलाने के लिए, इसलिए लॉस हो गया है। अर्निंग पर share भी देखेंगे गिरावट हुआ है, बारह पैसा से कम होकर यह भी निगेटिव में आ गया, मतलब फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कंपनी नज़र नहीं आ रही है। यहाँ देखेंगे रिजर्व है सिर्फ दो करोड़ बासठ लाख का, हालांकि रिजर्व कंपनी के पास है और यह बढ़ रहा है, लेकिन कर्जा देखिए सात करोड़ चालीस लाख का कंपनी के ऊपर कर्जा है। जितना कंपनी के पास रिजर्व नहीं है उससे अधिक कंपनी के ऊपर कर्जा है, तो ये बात ठीक नहीं है। कर्जा भी पिछले कुछ समय में काफ़ी तेज़ी से बढ़ा, इतना कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं था। इसके अलावा देखेंगे तो सेबी इसको अभी एस एम लिस्ट में डाला हुआ है। आपको पता है जब भी किसी कंपनी का share प्राइस काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ बढ़ने लगता है तो सेबी जांच परख के लिए उसको एस एम लिस्ट में डाल देता है। ये उतना चिंता का विषय नहीं, अगर जी एस एम लिस्ट में कंपनी होता तब ज़्यादा चिंता का विषय होता, तो एस एम लिस्ट में उतना चिंता का विषय नहीं, लेकिन कंपनी का फंडामेंटल भी स्ट्रॉन्ग नहीं है, यह चिंता का विषय जरूर है। इसके अलावा देखेंगे तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इसमें ठीक ठाक है, लगभग साठ प्रतिशत इस पेनी स्टॉक में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है, तो ये अच्छा है। और पब्लिक के पास सिर्फ चालीस पॉइंट चार आठ प्रतिशत की हिस्सेदारी है, तो कहने का मतलब प्रमोटर्स अधिक हैं, तो ये पॉइंट ठीक है। अब ओवरऑल इस कंपनी में करना क्या है तो समझिए, अगर आपको इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया है, मुझे लगता है ऐसा कोई नहीं होगा जिसमें इसको लॉस हो रहा होगा, सबको प्रॉफिट हुआ होगा, तो कम से कम आप जितना लागत लगाए हैं उस लागत को निकाल लीजिए और उसके बाद जितना आपको प्रॉफिट बचता है उसका आधा हिस्सा निकाल लीजिए और बाकी आधा प्रॉफिट पड़े रहने दीजिए, क्योंकि अब समय आ गया है, इसमें करेक्शन होगा और share प्राइस नीचे की तरफ जाएगा। और जो नए लोग हैं इस लेवल पर बाई करना चाहते हैं कंपनी के share प्राइस को अप ट्रेंड ग्राफ में देखकर, तो बिल्कुल आपसे गुजारिश करता हूँ इस लेवल पर बाई मत कीजिए, फंस जाइएगा। रुकिए, share प्राइस नीचे आने दीजिए, बहुत नीचे आएगा, उसके बाद आप बाई कर लीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर कोई सवाल है तो comment में पूछ सकते हैं। मुझसे जुड़कर पर्सनली बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।